वो आगात है आप सभी का एक को न्यू वीडियो पर देखिए अगर आप MP वोड के न्यू सेशन में पढ़ाई कर रहे हैं यानि कि अभी टैंथे अफिर ट्वेंथ में आए तो आपके सेशन शुरू है तीन मीन हो चुके हैं अप टाइम हो गया आपके त्रमाशिक परिक्छा होगा अब इसके प्रिवस्ट में मैंने आपको ओवर्व्यू दे दिया था कि MP वोड के पूरे सेशन में कितने के एक्जाम होगे किसके नंबर बोड एक्जामनेशन के रिजट पर जोड़ेंगे क्योंकि अगर आप बोड एक्जामनेशन दे रहा है तो यह एक्जाम काफी तरफ से काफी बार पूछा जाता है कि यह जो एक्जाम सो रहा है इनको देना कितना जरूरी है अगर हम इनको ना भी दें तो हमारे बोड एक्जामनेशन के रिजर्ट पर क्या इंपक्ट पड़ेगा वहीसे मैं आपको इस वोड़े में बताऊंगा तो एंड तक बने रही से आपके एक्जाम स्टार्ट होने हैं यहां पर आप टैंट का और टैंट का भी यहां पर दिया गया है अब यह जो तो उनकी उपर डिपेंड करता है कि उनको एक्जाम करवाना है और कितना दिवस उनको देना है बाकि जो डेट्स रहेंगी वह आसपास ही रहेंगी क्योंकि MP वोड से ही अफिनेटेड है आपके सारे प्राइवेट इसकूस भी क्योंकि आप पढ़ाई तो MP वोड के अंडर में आते हैं सारे तो डेट्स आसपास ही रहती है सेप्टेंबर एंड में आप ऐसा माल सकते हैं मैं आपको telegram पर post कर दूँगा, आप इसको पूरा पढ़ सकते हैं, time table अपना देख सकते हैं, अगर आप government school से हैं, तो बाकी आपको यहाँ पर एक result के update भी बताई जा रही है, कि आपके जो 33 सिक परिक्षव को result है, वो same month में, यानि कि September में ही 30 तारिक तक announce कर दिया जाएगा, अब यहाँ पर result क्यों important है, मैं आपको बता देता हूँ, आपके जो board examination का result आएगा, उसमें इसके भी marks add होंगे, अब डिपेंड नहीं करता कि आपके in examination में कितने marks आ रहे हैं, वो percentage criteria है, वो मैं आपको exam pattern की वोडियो में अच्छी तरह किसे समझा दूँगा, बाकि आप अभी इतना मानके रखिए, कि आपको exam देने तो जाने ही है, वहाँ पर आपके present होनी चाहिए, इसका impact आपके result पर पड़ेगा, अब आपके number चाहिए, चाहिए अच्छा है, उससे फरक नहीं पड़ता है, बट आपके present वहाँ पर होनी चाहिए, अब मैं आपको संदेवस के बारे में बता देता हूँ कि आपके त्रेमसिक पर इक्चाहर में कितना संदेवस आएगा, देखिए अगर आप प्राइवेट इसकूल से हैं, तो जितना आपको अभी तक कराया है, उतना पूरा आएगा, बाकि अगर आप गौर्मेंट इसकू देंगे दोजार चॉबिस के, यानि कि टैंथ और ट्वेंट में हैं, तो एक खासकार आपको काफी जदा फायदा देगा, बौर्ड इग्जामनेशन के रिजल्ट में, बाकि जो भी होगा, वह मैं आपको आपको आपके बताई दूगा, तो उम्मीद ही कि आपको सारी बात में आपको आगे दूगा, तो कनेक्टेट रहेगा, कोई डाउट आता है, कमेंट कर सकते हैं, या फर मुझे इस्टा पर डियम करके बाद भी कर सकते हैं,